अच्छा, किस किस ने hydra FACIAL के बारे में सुना है, जो स्किन को यंग और ग्लोई बनाने के लिए काफी अच्छे काम कर रहा है और जिसका मेन इंग्रेडिएंट है हाइड्रोलिक एसिड, जो ये दावा करता है कि वो बहत्तर घंटे तक मॉइस्चराइजर को आपकी स्किन में लॉक करके रख सकता है। क्या आप अपनी स्किन पर डलनेस को फील कर रहे हैं या आपको डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम हो गई है या जो Glow है आपके फेस का वो कहीं गायब हो गया है, तो आपको रेकमेंड किया जाएगा hydra FACIAL. अगर आप में से, मतलब फिलहाल अभी जो आप वीडियो देख रहे हैं इनमें से अगर किसी ने hydra FACIAL करवाया हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप जरूर लिख के ये हमें बताइएगा कि इस hydra FACIAL का जो कॉस्ट है वो सैलॉन्स में कितना है। अकॉर्डिंग टू मी, जितना मुझे पता है, इस facial का जो कॉस्ट होता है वो पांच हजार से लेके छह हजार तक मिनिमम होता है। थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है according to your city and area, कि आप किस सिटी और एरिया में रहते हैं उसके अकॉर्डिंग थोड़ा इसका जो प्राइस है वो अप एंड डाउन हो सकता है। एक facial का चार्ज है पांच से छह हजार रुपए। काफी हिट करता है आपकी पॉकेट को, जो कि हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। लेकिन मैं चाहती हूं कि ये hydra FACIAL हर एक कोई एंजॉय करे, हम सभी एंजॉय करें। अगर आपकी पॉकेट ये अलाउ करती है तो डेफिनेटली आप इसको करवाइएगा, there is no problem. But अगर आप इसे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो हम ये hydra FACIAL जो है अपने घर पर ही इसके एंजॉय करेंगे। तो क्या हुआ अगर हम सैलॉन्स में नहीं जा सकते, हम अपने घर पर ही इस hydra FACIAL को ट्राई करेंगे और पूरा एंजॉय भी करेंगे और वैसा ही जो रिजल्ट है हम अपने फेस पर नोटिस करेंगे। जी हाँ, पूरे प्रोसेस में जो जो काम किया जाता है उस सभी बातों को ध्यान में रखते हुए मैंने बहुत ही ज्यादा सिंपल इंग्रेडिएंट्स अपनी किचन में से सिलेक्ट किए हैं जो वैसा ही एग्जैक्टली रिजल्ट आपके फेस को देंगे जो कि एक hydra FACIAL के बाद आपके फेस पर आएगा। मुझे पता है मेरी बात पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है आपके लिए। जैसा कि हर एक वीडियो में मैं आपको यही बोलती हूँ कि कोई भी चीज, कोई भी रेमेडी skin care अपने लिए ट्राई करने से पहले उसे इस्तेमाल कीजिए, फिर विश्वास कीजिए। यहाँ पर हम हाइड्रोलिक एसिड का सब्स्टिट्यूट ही Use करने वाले हैं जो आपकी स्किन पर खोया हुआ Glow वापस लेके आएगा। तो अगर मेरी बात पर आप थोड़ा सा भी यकीन कर सकते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। So hello friends, welcome back to my channel mom and the mirror और मैं हूं पूजा। मैं स्वागत करती हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो सबसे पहले बताइए आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूं आप सब बहुत ज्यादा अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे। तो जैसा कि आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक DIY hydra facial. जी हाँ, तो चलिए देखते हैं कौन कौन से स्टेप्स जो है हमें फॉलो करने पड़ेंगे। Let's get started.
तो सबसे पहले हम अपने फेस के लिए तैयार करेंगे क्लिनज़र। तो उसके लिए लेना है आपने छः से सात चम्मच कम से कम रॉ मिल्क, उबला हुआ भी चलेगा।
लेकिन जो रॉ मिल्क होता है उसमें कुछ ऐसे न्यूट्रिशंस होते हैं जो आपके फेस की क्लीनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होते हैं। फिर इसमें एक चम्मच के करीब आपने डालना है ग्लिसरीन। जी हाँ, दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और आपका जो DIY face cleanser hydra facial के लिए रेडी है। ये एक ऐसा क्लिनजर है जो आपके फेस के ऊपर से जितना भी डर्ट पॉल्यूशन होगा, मैल होगा, उसको रिमूव करने का दम रखता है। तो अच्छी तरह से कॉटन को डिप करते हुए अपने फेस पर रब कीजिए। अगर आपकी स्किन सुपर सेंसिटिव है कि जैसे कि अगर कॉटन को रब करने से भी रैश हो जाते हैं या फिर रेडनेस आ जाती है, तो सिंपल आप अपने हाथ पर लेकर ही इसे फेस पर रब कीजिए, आपको कॉटन की लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अच्छी तरह से आपने इसको रब करना है ताकि जितना भी मैल गंदगी है आपके फेस के ऊपर से वो निकल जाए। फिर आप इसको वाइप ऑफ कर दीजिए और then हम अपने फेस को करेंगे एक्सफोलिएशन। बहुत ही ज़्यादा माइल्ड एक्सफोलिएशन हम अपने फेस के लिए यहाँ पर Use करेंगे, जिसके लिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल इंग्रेडिएंट्स हम Use करेंगे।
जो कि है एक चम्मच बेसन और एक चम्मच ही लेना है आपने रोज़ वाटर या फिर नॉर्मल वाटर भी आप ले सकते हैं, लेकिन फिल्टर हो तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। आपके पास ये DIY एक्सफोलिएटर बनकर रेडी है। इसको आपने अपने फेस पर अच्छी तरह से रब करना है सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए। ऑल ओवर फेस पर आप इसको अप्लाई कर लीजिए या फिर आप सिर्फ टी जोन एरिया पर ही इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जेंटल है और बहुत ही डीपली क्लीनिंग करता है हमारे फेस की। तो मैंने ऑल ओवर फेस पर इसको अप्लाई किया है अच्छी तरह से, बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से आपने इसको रब करना है, ज़्यादा रगड़ना नहीं है। फोकस करें उन एरियाज पर जहां पर आपको प्रॉब्लम्स है, जैसे कि अगर आपको पिगमेंटेशंस है या फिर क्लॉग पोर्स की प्रॉब्लम है, वाइट हेड्स है, ब्लैक हेड्स है, वहां पर आप ज़्यादा फोकस करेंगे और हल्के हाथों से ही आपने रब करना है, ज़्यादा रगड़ना नहीं है। तो दो से तीन मिनट के बाद आपने इसको वाइप ऑफ करना है। Then आप पानी से अपने फेस को एक बार धो लीजिए। वाइप करने के बाद भी हो सकता है छोटे-छोटे जो ग्रैनुअल्स है वो आपके फेस पर रह जाएं, धोने से वो निकल जाएंगे। तो मूव करते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर, जिसमें हम करेंगे अपने फेस की मसाजिंग। तो मसाजिंग क्रीम को तैयार करने के लिए मैंने लिया है एक चम्मच बीट रूट पाउडर, फिर डालेंगे इसमें एक चम्मच एलोवेरा जेल और थोड़ा सा डालेंगे इसमें रोज़ वाटर और एक चम्मच आपने डालना है यहाँ पे ग्लिसरीन। सारी चीज़ों को मिक्स करें। अगर आपके पास बीटरूट पाउडर नहीं है तो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि कोई बात नहीं, आप फ्रेश वाला जो बीटरूट होता है उसको भी आप ले सकते हैं, ग्रेट करके उसका जो जूस है उसको आप यहाँ पर Use कर सकते हैं। डेफिनेटली एकदम सेम रिजल्ट्स आपके फेस पर आएंगे। इनफैक्ट जो फ्रेश जूस होते हैं उसका ज़्यादा असर हमारे फेस पर आता है। तो आपने इस क्रीम से अपने ऑल ओवर फेस की अच्छे से मसाज करनी है। यही वो स्टेप है जो पूरे प्रोसेस का एक मेन स्टेप है, जो जिससे कि आपके फेस पर वो hydra FACIal वाला Glow आएगा। क्योंकि हमने इसमें Use किया है बीटरूट पाउडर या फिर जूस, बीटरूट जूस, इसमें होता है विटामिन सी और
जो हाइड्रोलिक एसिड का सब्स्टिट्यूट हमने Use किया है इसमें ग्लिसरीन का, तो ये पूरा फुल पैकेज है। इसी से ही हमारी स्किन जो है वो यंग लगती है, बहुत ही ज़्यादा यंग लुक हमारी स्किन पर आता है इस हाइड्रोलिक और विटामिन सी के कॉम्बिनेशन से। तो अच्छी तरह से अपने फेस पर फोकस कीजिए, जैसा आपको आता है, जितनी आपको आती है मसाज कीजिए तीन से चार मिनट के लिए। थिक लेयर में आपने इस क्रीम को अप्लाई करना है, सूख जाता है, अब्जॉर्ब हो जाता है, फिर थोड़ा सा आप लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Then इसको वाइप ऑफ कर दीजिए। अच्छी तरह से मसाज करने के बाद अपनी स्किन को वाइप ऑफ कीजिए। इसके बाद आप देखेंगे कि आपके फेस पर जो Glow आया है, आप बोलेंगे वाह क्या बात है, मैजिक तो होना ही था, क्योंकि इसमें जो कॉम्बिनेशन हमने किए हैं वो कमाल की रेमेडीज़ हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्किन बहुत ही ज़्यादा टाइट, प्लम्पी और ब्यूटीफुल सुंदर लग रही है। तो मूव करते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर, और, और हमारा लास्ट स्टेप है जिसमें हम Use करेंगे फेस पैक। जो अभी तक पूरा Glow आया है उसको हम लॉक करेंगे अपने फेस पर। तो उसके लिए यहाँ पर लेना है एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी और उसी में डालेंगे ग्लिसरीन। पेस्ट बनाने के लिए जितना आपको ज़रूरत पड़ता है आप उतना डालिए। मैंने सिर्फ एक चम्मच डाला था, तो अच्छी तरह से पेस्ट बन गया है। ये फेस पैक बनकर रेडी है। इसको अपने फेस पर अप्लाई कीजिए, जो ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो चुकी है आपकी स्किन। बहुत ही जल्दी से आपकी स्किन पर ये अप्लाई हो जाएगा। आप इसको अंडर आईज पर अप्लाई नहीं करेंगे फिलहाल लगाने के टाइम पर। जब आप इसको उतारने के टाइम पे थोड़ा सा आप इसको मसाज करेंगे, then आप हल्की सी मसाज आंखों के अराउंड भी आप दे सकते हैं। फेस और नेक पर अच्छी तरह से अप्लाई करने के लिए आपने इसको रखना है अपने फेस पर सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए। क्योंकि हमने इसमें ऐड किया है ग्लिसरीन, तो ये कम्प्लीटली ड्राई नहीं होगा। पंद्रह मिनट के बाद आपको इसको ऐसे ही वाइप ऑफ कर देना है। वाइप क्लीनिंग के बाद आपने नोटिस करेंगे कि आपकी स्किन कहीं से भी खींची खींची या फिर ड्राइनेस किसी भी तरह का आपको फील नहीं होगा। इवन कि आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, सप्पल और ग्लोई नजर आएगी। एक अलग सी चमक आपके फेस पर आई होगी, जो Glow होगा वो अलग ही लेवल का होगा। सो, कंप्लीट होता है हमारा DIY hydra facial experience. Comment section में ज़रूर शेयर कीजिएगा। Take care and bye bye.